नमस्कार दोस्तों, आज Venn Diagram का पार्ट थ्री का सेशन है अपना। आज Venn Diagram में मैं आपको बताऊंगा कि नॉर्मली जब अपने से क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि जैसे ये मैंने आपको शुरुआत में दिए थे कि Venn Diagram के पार्ट में आपको पहले दो पार्टों में मैंने बताया था कि कुछ चीज़ें दी हुई होती हैं, उनका आपस में किस तरीके से रिलेशन होता है। अब दूसरा मैंने आपको पार्ट में आपको मैंने बताया था कि भाई डेटा आपको दे रखा है, डायग्राम दिया हुआ है, उनमें से डेटा किस चीज़ का क्या है आपको बताना है। अगर मान के चलो अब हम जब बात कर रहे हैं पार्ट थ्री की, तो पार्ट थ्री में देखिएगा, मान के चलते हैं ये एग्जाम्पल के तौर पे अभी ये ऊपर ही लिखा हुआ है, जैसे इसको देख लेते हैं। तो पार्ट थ्री में हमारा जो अभी बेसिक रहेगा, तो बेसिक में अपना ये रहेगा कि भाई अब आपको या तो थ्योरेटिकली आपको कोई क्वेश्चन दे दिया जाए, तब आपको Venn Diagram आपको खुद से बनाने पड़ रहे हैं, या फिर आपको जैसे मान के चलते हैं यहाँ पर ए, ये आपका ये Venn Diagram है ये वाला, इसमें मान लेते हैं कि यहाँ ए लिखा होता और यहाँ बी लिखा होता, ठीक है। तो वो आपसे पूछता कि ये ए प्लस बी किसको व्यक्त करता है। तो इस टाइप के आज हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और जो लैंग्वेज जो बन सकती है Venn Diagram को देखते हुए, तो वो लैंग्वेज क्या होंगी इस बारे में। और जनरली आजकल इन क्वेश्चनों को पूछा जाने लग गया है, बहुत ज़्यादा ये क्वेश्चन पूछे जाने लग गए हैं। तो देखिएगा, आ, जैसे एग्जाम्पल स्टार्ट करते हैं, आज अपना फर्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे इसमें लिखा हुआ है कि निम्न आकृति का ध्यान से अध्ययन कीजिए और निम्न प्रश्नों को उत्तर दीजिए। देखिए आयत जो है आपका ये सरकारी कर्मचारियों को बता रहा है, बैंक कर्मचारियों के लिए व्रत है, पुरुष आपका ट्रायंगल से शो हो रहा है। जो वैल्यू भरी हुई है यहाँ पर हमें दिखाई दे रही है कि भाई सरकारी कर्मचारियों पी क्यू टी यू इस तरीके से दिखाई दे रहे हैं। तो सबसे पहले तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, P plus Q plus T plus U किसको व्यक्त करता है? P plus T plus U, देखो P यहाँ है, Q भी है, T भी है और U भी है। तो ये सरकारी कर्मचारी के अंदर पूरे नजर आ रहे हैं अपने को, ये सारे के सारे सरकारी कर्मचारियों में नजर आ रहे हैं। वो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि Q क्या है, T क्या है, U क्या है, क्योंकि इनके लिए कोई सेपरेट वैल्यू तो बन नहीं सकती, सेपरेट लैंग्वेज अपन बना नहीं सकते। तो इसलिए तो देखिए ना तो पहला ऑप्शन, क्योंकि पहले ऑप्शन में ये बोल रहा कुछ सरकारी कर्मचारी जो पुरुष व बैंक कर्मचारी हैं, तो यहाँ पर अगर इसको देखते हैं तो देखिए Q सरकारी कर्मचारी ये आपका है, बैंक कर्मचारी भी है, ठीक है, लेकिन ये पुरुष नहीं है। T के बारे में बात करें तो ये T सब चीज़ें लेके बैठा हुआ है कि सरकारी कर्मचारी भी है, बैंक कर्मचारी भी है और आपका पुरुष भी है।
यू के बारे में बात करते हैं तो पी ये जैसे सरकारी कर्मचारी है वैसे ही यू सरकारी कर्मचारी भी है और आपका पुरुष भी है, लेकिन ये बैंक कर्मचारी नहीं है। तो इसीलिए इनके लिए कोई एक ऐसी लैंग्वेज अपने को ढूंढनी होगी जिसमें ये सब सेटिस्फाई हो जाए। तो P plus Q plus T plus U आप हमें दिखाई दे रहा है सरकारी कर्मचारी में, तो इनको लिए एक लैंग्वेज सेट होगी, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, सरकारी कर्मचारी। आपका आंसर हो जाएगा सरकारी कर्मचारी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, एस प्लस are किसको व्यक्त करता है? देखिए एस और ये आर दोनों की दोनों कॉमन है बैंक कर्मचारी में। बैंक कर्मचारी तो है, लेकिन यहां पर अगर मैं बात करूं एस पुरुष भी है, एस पुरुष भी है, लेकिन आर पुरुष नहीं है। अगर मैं ऐसा बोलता हूं कि बैंक कर्मचारी हैं और पुरुष भी हैं तो आर पुरुष नहीं है, तो आर नाराज हो जाएगा, हमें नाराज नहीं करना है किसी को भी। तो यहाँ पर हम बात करते हैं कि भाई एस और आर के लिए ऐसी कौन सी बात हो सकती है कि जो हम कहें तो किसी पर इन चीज़ों से फर्क नहीं पड़े। तो देखिएगा ऑप्शन देखते हैं हम, केवल बैंक कर्मचारी, केवल बैंक कर्मचारी हमें तो आर दिखाई दे रहा है तो आर होगा, लेकिन ये तो इस अपने से पूछा नहीं है। ऐसे बैंक कर्मचारी जो सरकारी कर्मचारी नहीं है, ऐसे बैंक कर्मचारी जो सरकारी कर्मचारी नहीं है। तो देखिएगा बैंक कर्मचारी दोनों बैंक कर्मचारी हैं, लेकिन दोनों का कनेक्शन किसके साथ नहीं है, सरकारी कर्मचारी के साथ में नहीं है। तो अपना आंसर क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन। सी ऑप्शन को भी अगर अपन चेक करते हैं तो जैसे ऐसे पुरुष जो सरकारी कर्मचारी नहीं है, देखिए पुरुष में एस तो है लेकिन आर नहीं है, तो इसीलिए ये नहीं हो सकता, ये आंसर गलत होगा। सरकारी बैंक कर्मचारी ये भी नहीं हो सकता है, इसीलिए अपना ऑप्शन क्या चलेगा, बी ऑप्शन। ठीक है, अपना आंसर हो जाएगा बी। ठीक है, अगला देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बी किसको व्यक्त करेगा। देखिएगा बी किस में नजर आ रहा है, बी आ रहा है अपने को पुरुष के अंदर, लेकिन पुरुष के अंदर है ये ना तो सरकारी कर्मचारी से कनेक्शन रखता है ना ही बैंक कर्मचारी से कनेक्शन रखता है, तो अपना आंसर होगा केवल पुरुष। तो केवल पुरुष, तो ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, टी किसको व्यक्त करता है? टी किसको व्यक्त करता है? टी यहां पर हमें दिखाई दे रहा है सबके बीच में रखा हुआ है, टी सबके बीच में रखा हुआ है। तो देखिएगा टी सबके बीच में है, तो देखिए पहला ऑप्शन देखते हैं, ऐसे पुरुष जो सरकारी कर्मचारी तो हैं लेकिन बैंक कर्मचारी नहीं, लेकिन ये तो टी तो सब में है, तो ऐसा तो हो नहीं सकता कि बैंक कर्मचारी नहीं है, तो ये आंसर तो गलत हो गया अपना, ए ऑप्शन गलत है। बी ऑप्शन को देखते हैं, ऐसे पुरुष जो बैंक कर्मचारी तो हैं लेकिन सरकारी कर्मचारी नहीं, ये भी अपना गलत हो जाएगा। ऐसे पुरुष पुरुष में है लेकिन बैंक कर्मचारी में भी है, लेकिन ये सरकारी कर्मचारी भी है, तो अपने को ऐसा आंसर देखना है। तो ऐसे पुरुष जो सरकारी बैंक कर्मचारी हैं, सरकारी बैंक कर्मचारी मतलब सरकारी बैंक, सरकारी कर्मचारी और बैंक कर्मचारी दोनों है, तो इसका मतलब हो गया आपका आंसर सी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, Q plus T किसको व्यक्त करेगा? देखिएगा Q plus T, Q और T अपने को किस में नजर आ रहे हैं? आपके बैंक कर्मचारी में भी हैं और सरकारी कर्मचारी में है। लेकिन T के बारे में अगर मैं बात करूं, T तीनों हैं, Q केवल क्या है? सरकारी कर्मचारी और बैंक कर्मचारी, केवल सरकारी कर्मचारी और बैंक कर्मचारी। तो देखिएगा केवल सरकारी कर्मचारी तो हो नहीं सकता क्योंकि T आपका पुरुष भी है, ठीक है। बी ऑप्शन सरकारी बैंक कर्मचारी, सरकारी बैंक कर्मचारी, आप देखिएगा सरकारी बैंक कर्मचारी, यहाँ पर देखिएगा दोनों सरकारी बैंक कर्मचारी हैं, दोनों सरकारी बैंक कर्मचारी, सरकारी कर्मचारी और बैंक कर्मचारी दोनों एक साथ मिला के अपन बोल सकते हैं कि सरकारी बैंक कर्मचारी। क्यू और टी दोनों नजर आ रहे हैं, तो यहाँ पर क्यू और टी किस में नजर आ रहे हैं अपने को? सरकारी बैंक कर्मचारी। तो अपना आंसर हो जाएगा बी। अगला अगर देखते हैं तो ये बोल रहा है ऐसे पुरुष जो सरकारी कर्मचारी हैं, तो अगला ऑप्शन तो देखिए वैसे ही नहीं हो सकता, पुरुष में तो क्यू है ही नहीं, तो पुरुष की मैं बात ही नहीं कर सकते पुरुष के बारे में। तो ऐसे बैंक कर्मचारी जो पुरुष हैं तो ये भी नहीं कहा जा सकता क्योंकि क्यू पुरुष नहीं है, तो ये अपने दोनों ये आंसर गलत है, तो अपना आंसर हो जाएगा बी, बी ऑप्शन अपना सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, डी किसको व्यक्त करता है या डी किसको व्यक्त करेगा? डी हमें कहाँ नजर आ रहा है? देखिएगा, पहले तो देखिएगा ये अपने को एक समचतुर्भुज नजर आ रहा है, तो इसमें ये सरकारी के लिए है, वकील के लिए वृत्त नजर आ रहा है, स्नातक के लिए अपने को आयत नजर आ रहा है। डी के बारे में बात हो रही है, डी यहाँ पर किस में है? डी केवल किस में दिखाई दे रहा है अपने को? ये केवल वकील और शहरी से कनेक्शन रखता है, स्नातक से इसका कोई कनेक्शन नहीं है, तो इसीलिए अपन क्या कहेंगे? केवल शहरी वकील। तो अपना आंसर क्या हो जाएगा? बी। अब ए ऑप्शन को अगर देखते हैं, ए ऐसे शहरी जो वकील हैं तो वो तो हो नहीं सकता। बी ऑप्शन को देखते हैं केवल शहरी वकील, तो केवल शहरी वकील वो इसलिए है क्योंकि डी का कनेक्शन स्नातक के साथ नहीं है, तो इसलिए हमने क्या बोला? केवल शहरी वकील, ठीक है, इसीलिए आंसर क्या हो जाएगा? बी। सी ऑप्शन हो नहीं सकता है, ऐसे वकील जो स्नातक नहीं है, ऐसे वकील जो स्नातक नहीं है, वकील तो है लेकिन ये शहरी भी है, तो शहरी भी बताना पड़ेगा, ठीक है, ये भी गलत हो जाएगा। केवल शहरी, केवल शहरी आपका गलत है, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपना। ए प्लस एफ किसको व्यक्त करता है? ए और एफ, देखिएगा आप समझने का, देखिए समझने की कोशिश करिएगा। ए हमारा है स्नातक में, एफ हमारा है स्नातक, केवल स्नातक और वकील में। ए का कनेक्शन तो केवल स्नातक के साथ है, एफ का कनेक्शन स्नातक के साथ भी है और आपके वकील के साथ भी है। तो हमें एक ऐसी लैंग्वेज देखनी है जो दोनों तो सेटिस्फाई हो रहे हों और इससे किसी और पे फर्क नहीं पड़ रहा हो। देखिएगा जैसे पहला ऑप्शन देखते हैं, ऐसे स्नातक जो वकील नहीं, ऐसे स्नातक जो वकील नहीं, यहाँ एफ तो अपना वकील है तो वह वकील नहीं तो हो ही नहीं सकता, ए ऑप्शन तो गलत हो गया। ऐसे स्नातक जो शहरी नहीं, ऐसे स्नातक जो शहरी नहीं, हाँ देखिएगा ऐसे स्नातक ए और एफ, ए प्लस एफ जो है अपना ये स्नातक में आ रहा है, दोनों स्नातक के अंदर आ रहे हैं। देखिएगा यहाँ से यहाँ तक ये जो बन रहा है ट्रायंगल आपका, ये इसके अंदर है ना, ठीक है। देखिए इस तरीके से ये जो बन रहा है इसके अंदर अपने स्नातक में आ रहे हैं, ऐसे स्नातक जो शहरी नहीं, और ए और एफ का कनेक्शन शहरी के साथ नहीं है, तो अपना आंसर क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन। सी ऑप्शन को इसलिए नहीं ले सकते क्योंकि यहाँ पर ऐसे स्नातक जो वकील लिखा हुआ है, वकील हैं, ऐसे स्नातक जो वकील हैं, ए अपना वकील नहीं है, तो इसीलिए इसको नहीं ले सकते, स्नातक वकील भी नहीं कहा जा सकता, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, ई प्लस डी किसको व्यक्त करेगा? ई प्लस डी, देखिएगा ई यहाँ है, डी यहाँ है। ई ऐसा है जो सबको, सब में है, यानी कि स्नातक भी है, शहरी भी और वकील भी है, लेकिन डी जो है केवल शहरी और वकील में है। डी जो है अपना केवल शहरी, केवल शहरी और वकील में है। अब केवल शहरी और वकील में है तो देखिएगा यहां पर दोनों को सेटिस्फाई करना है हमें, तो ई और डी को, तो ई और डी को दोनों को सेटिस्फाई कैसे किया जा सकता है? इसी तरीके से कहा जा सकता है कि भाई अगर शहरी वकील कहा जाए तो इसमें इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि ई क्या है डी क्या है, तो बस अपना आंसर क्या हो जाएगा, शहरी वकील। तो बी ऑप्शन अपना क्या हो जाएगा आंसर, शहरी वकील। केवल शहरी इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि ये देखिएगा डी तो शहरी और वकील है, केवल शहरी और वकील है, तो ये नहीं हो सकता। स्नातक शहरी ये नहीं हो सकता क्योंकि ई तो स्नातक भी है, शहरी भी है, वकील भी है, ठीक है। और वकील, वकील के बारे में अभी बात नहीं कर सकते क्योंकि ई ने अपने पास में अलग से क्वालिफिकेशन है, ई के पास में शहरी भी है, स्नातक भी है, और डी के पास में भी अलग से क्वालिफिकेशन है, तो इसीलिए हम इसको सेटिस्फाई नहीं कर सकते। तो इसीलिए अपना ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन। दोस्तों नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जी किसको व्यक्त करेगा? देखिएगा जी किसको व्यक्त करेगा, जी है कहाँ, पहले तो ये देखते हैं, जी है अपना वकील के अंदर। अब वो जी का कनेक्शन किसी और के साथ में, थर्ड पार्टी कोई भी नहीं है जिसके साथ में इसका कनेक्शन हो, जैसे स्नातक है, शहरी है, इसके साथ में जी का कोई कनेक्शन नहीं है, तो इसीलिए अपना आंसर क्या होना चाहिए, केवल वकील। दोस्तों ये जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन कई बार पेपरों में पूछे जाते हैं और लैंग्वेज के ऊपर पूछे जाते हैं, और लैंग्वेज हमें आती हुई भी कई बार हमसे मिस्टेक हो जाए।
एक पार्ट और है, अभी मैं एक पार्ट और बनाऊंगा जिसमें कुछ अभी जो पेपरों में पूछे जा रहे हैं रिसेंटली, अभी एग्जाम्स के अंदर उनको क्वेश्चनों को पूछा जा रहा है Venn Diagram से, वो ज़्यादा थोड़ा सा मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। ये तो अपने नॉर्मल पार्ट थे, तो अभी आ, हम आगे और भी आपके लिए वीडियो बनाएंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो फ्रेंड्स इसको ज़रूर इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड सर्कल में, और उन्हें भी बताएं कि किस तरीके से Venn Diagram को सॉल्व किया जाता है, किस तरीके से Venn Diagram के बारे में सोचा जाता है। तो धन्यवाद दोस्तों।